Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का तहे दिल से। दोस्तों Let's create wealth अपने चैनल के ऊपर। दोस्तों चैनल का मकसद आप सभी को जब पता है कि वेल्थ क्रिएशन के लिए मैं सारे वीडियो बनाता हूं और स्टॉक मार्केट से रिगार्डिंग आपकी कोई भी क्वेरी तो आप चैनल पे आइए कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। तो इस वीडियो के अंदर मैं मार्केट के चार ऐसे दिग्गज स्टॉक के बारे में बताने वाला हूं जिसमें दोस्तों आप आंख बंद करके पैसा लगाइए, कभी भी किसी को लॉस आज तक नहीं हुआ है ना होगा। बस आपको करना ये है कि इन स्टॉक को रखना पड़ेगा थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि आपको पता है टाइम इज़ मनी. यदि वो टाइम देगा दोस्तों वही मनी बना सकता है। तो स्टॉक मार्केट इस पेशेंस की बहुत बड़ी कहानी है दोस्तों। जो पेशेंस रखेगा वो ऐसी वेल्थ बनाएगा दोस्तों जो किसी ने भी नहीं सोचा होगा खा और उस व्यक्ति ने भी नहीं सोचा होगा जो उसमें इन्वेस्टेड है दोस्तों। तो आप लॉन्ग टर्म के लिए इन सब स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखिए। तो चलते हैं दोस्तों, ये कौन से स्टॉक हैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, बस आप वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों आ चुका हूँ मैं अपने आर्टिकल के ऊपर और आप ध्यान से देख लीजिए मैंने क्या लिखा है। ये स्टॉक मार्केट की जान है दोस्तों। यहाँ पे बात हो रही B two and H two. आप समझ ही गए होंगे मार्केट में जो लोग एक्टिव हैं जानते हैं B2 H2 कौन से स्टॉक हैं और इनकी रॉकेट रैली आपने आज देखी होगी दोस्तों। तो बाई करके रख लो, ज़िंदगी शान से जियोगे दोस्तों आप लोग, ऐसी वेल्थ ये बना के दे सकते हैं। और ख़ासतर दोस्तों B2 के अंदर तो इतना पोटेंशियल है रिटर्न बनाने में। हालांकि H2 बहुत बड़े ग्रुप की कंपनियां हैं, लेकिन दोस्तों B2 रिटर्न देने के मामले में H2 से कहीं ज़्यादा आगे है। तो दोस्तों कौन से हैं ये स्टॉक, अभी मैं चलता हूं दोस्तों वन बाय वन करके आपको बताऊंगा। उससे पहले कहना चाहता हूं चैनल पे पहली बार आए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी हिट कीजिएगा और यदि आपको वीडियो पसंद आ जाए तो दोस्तों लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जिन भाई लोगों को पता नहीं है B2 कौन है, तो दोस्तों B2 का मतलब Bajaj finance and Bajaj Finserv. तो पहला स्टॉक जो मैंने चुना है Bajaj finance limited, wealth creator stock है, कोई बताने की आवश्यकता नहीं दोस्तों कैसा इसने पैसा बनाया है। दोस्तों लिस्टिंग से अब तक एक लाख परसेंट के आसपास का ये रिटर्न अपने निवेशकों को दे चुका है। तो पैसा हज़ार गुना किया है दोस्तों, आप समझ रहे हैं हज़ार गुना कितना है। एक लाख को सीधे सीधे स्टॉक ने दोस्तों बना दिया है, आप समझ लिए कितना बना दिया, सौ करोड़ बना दिया है। तो ऐसा दिग्गज स्टॉक है दोस्तों, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह देंगे तो बहुत ही लाजवाब रिटर्न आप कमा सकते हैं दोस्तों। हज़ार गुना पैसा बनाने वाला स्टॉक है और अपने पोर्टफोलियो में आप जगह देंगे तो बेहतरीन रिटर्न दोस्तों आपको मिलेगा। तो आइए चलते हैं स्टॉक के बारे में हम आपको वन बाय वन करके बताते हैं। तो आज की बात यदि हम करते हैं दोस्तों तो आप देख सकते हैं स्टॉक ने बहुत ही बेहतरीन बाउंस बैक लिया। कल के दिन गिरावट देखने को मिली थी 4730 के ऊपर दोस्तों आज इसकी क्लोजिंग हुई है। दो उन्नीस रुपये का बेहतरीन जंप देखने को मिला। और अगर आज की हाई की बात करें तो स्टॉक ने आज के दिन दोस्तों सैंतालीस सौ चौहत्तर का हाई लगाया था, उसके बाद नीचे आके इसने क्लोजिंग दी और आज की ओपनिंग भी दोस्तों बहुत ही नीचे हुई थी पैंतालीस सौ पैंतीस पे। तो अच्छा खासा तेज़ी हुई वो भी स्क्रीन के ऊपर। और स्टॉक का जो पी है दोस्तों 71 का है, जैसा आप सभी जानते हैं ये एक ऐसी दिग्गज कंपनी है जो कभी भी दोस्तों डिस्काउंट पे नहीं मिली है इतने सालों में, हमेशा ही प्रीमियम पे करना पड़ेगा यदि आप बजाज फाइनेंस को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहते हैं। और रिटर्न के मामले में दोस्तों कोई मुकाबला ही नहीं इसका। यहाँ छः महीने के आपको रिटर्न में दिखाना चाहता हूँ बजाज फाइनेंस के, तो 40% के रिटर्न ये दे चुका है। इतना दिग्गज स्टॉक 40% के अगर रिटर्न दे सकता है दोस्तों, तो आप समझ रहे हैं किस कैटेगरी की कंपनी है दोस्तों। 2021 की शुरुआत से दोस्तों इसमें करेक्शन देखने को मिल रहा है हालांकि। और यदि हम बात करेंगे स्टॉक के एक साल के रिटर्न, तो आप देख सकते हैं बेहतरीन रिटर्न 116% से ज़्यादा के इसने रिटर्न दिए एक साल में। बात करें स्टॉक के अगर पाँच साल के रिटर्न की, तो दोस्तों हर साल गजब रिटर्न प्रोवाइड करता है। पाँच साल में पाँच सौ अठहत्तर परसेंट के रिटर्न, पैसा पौने सात गुना किया है स्टॉक ने फाइव ईयर के अंदर। और अगर बात करें दोस्तों लॉन्ग टर्म की, तो आप देख सकते हैं जैसा मैंने आपको बताया 2002 से दोस्तों, अभी आप समझ लीजिए 2002 से मतलब 19 साल, 19 साल में इसने पैसा बयासी हज़ार परसेंट के रिटर्न दिए दोस्तों। तो पैसा आपका 821 गुना कर दिया है स्टॉक ने। लॉन्ग टर्म के लिए जगह देंगे तो भरपूर रिटर्न देगा, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। बजाज फाइनेंस बेहतरीन एनबीएफसी कंपनी है, ऐड कर सकते हैं दोस्तों। मार्केट कैपिटल 3 लाख करोड़ के आसपास था दोस्तों, अभी कुछ कम हो गया है। तो ये लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छी वेल्थ बनाएगा। इसका प्राइस मैं आपको बताना चाहता हूँ जो मुझे लगता है 2021 के अंदर, ये आपको ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों, 2021 के अंदर मतलब दिसंबर 2021 तक पचहत्तर सौ रुपये का प्राइस आपको ये दिखा सकता है दोस्तों। तो ऐड कीजिए, बहुत ही अच्छे डिस्काउंट पे अवेलेबल है, क्योंकि इसका आप, आपने देख ही लिया 52 वीक जो हाई है करीब अट्ठावन सौ बाईस रुपये का है और वहाँ से बहुत ही बेहतरीन करेक्शन मिला है। और 52 वीक लोग तो आपको पता ही है सत्रह सौ तिरासी रुपये का इसने 52 वीक लो भी बनाया है। तो दोस्तों इस स्टॉक को आप बिल्कुल नज़र में रखिए, लॉन्ग टर्म में बढ़िया वेल्थ बना के देगा। और मैंने पहली बार इस पर अठारह सौ उनतीस रुपये पे वीडियो बनाया था, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो चलते हैं दूसरे दिग्गज स्टॉक बजाज फिनसर्व की तरफ। तो दोस्तों बजाज फिनसर्व भी आ गया है दोस्तों एक बी टू, मतलब बी, बी टू में बजाज फाइनेंस बजाज फिनसर्व दोस्तों। तो बजाज फिनसर्व लिमिटेड दोस्तों कंपनी आपको पता है एनबीएफसी तो है ही है दोस्तों ये कंपनी, साथ ही साथ इंश्योरेंस के बिजनेस में भी इसका कामकाज है और बेहतरीन मोमेंटम था आज के दिन, लगभग साढ़े छः परसेंट की तेज़ी, कल जितना गिरा उससे ज़्यादा तेज़ी आज दिखा दी। नौ हज़ार सात सौ छाछठ रुपये पे जाके इसकी आज के दिन की क्लोजिंग देखने को दोस्तों मिली थी। और ऐसा नहीं कि दोस्तों ये केवल खुलते ही बहुत बड़ा गैप अप मारा था इसने, देख सकते हैं दोस्तों 9200 पे आज इसकी ओपनिंग हुई थी। और हाई देख लीजिए ज़रा आप, अंठानवे सौ सैंतालीस, नौ हज़ार आठ सौ सैंतालीस रुपये का आज का हाई है दोस्तों। तो कितना बड़ा इसने राउंड अप दे दिया। और अगर बात करें आज के लो की तो जहाँ पे खुला उसके बाद नीचे भी आया 9190 के आसपास। और अगर बात करें इसके वैल्यूएशन की तो 42 के पी पे अवेलेबल है। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही शानदार स्टॉक हो सकता है ये आपके पोर्टफोलियो में। तो बात करें अगर 2021 की शुरुआत से तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं शानदार 10 परसेंट के रिटर्न है। और अगर आप छः महीने के रिटर्न की बात करेंगे तो दोस्तों 60 परसेंट का मूव ये दिग्गज दे चुका है। ऐसा बेहतरीन स्टॉक है दोस्तों। और अगर हम आप बात करें स्टॉक के वन ईयर के रिटर्न की तो आप देख सकते हैं दोस्तों एक साल में भी स्टॉक ने 112 परसेंट के रिटर्न दिए। तो दोस्तों बजाज फाइनेंस एंड फिनसर्व बहुत ही लाजवाब कंपनियां हैं, आप अपने पोर्टफोलियो में इन्हें ज़रूर शामिल कीजिएगा। और बात करें इसके फाइव ईयर चार्ट के रिटर्न की तो दोस्तों 428 परसेंट का गजब का रिटर्न इसने दिया है। लॉन्ग टर्म के रिटर्न तो दोस्तों बहुत ही औसम है इस कंपनी के भी, तो ज़रूर आप ऐड कीजिए स्टॉक को पोर्टफोलियो में। यहाँ से आप देख सकते हैं चौदह सौ चौवालीस परसेंट के रिटर्न दिए हैं 2008 से अब तक इसने। तो लॉन्ग टर्म में ये आपको अच्छे रिटर्न और भी देगा। और इसके अंदर दो बिजनेस हैं, जैसा मैंने बताया एनबीएफसी तो ये है ही है, साथ ही साथ इंश्योरेंस का बिजनेस है, जो कि दोनों कंपनियां उसकी अभी लिस्टिंग नहीं हुई है, Bajaj Allianz life insurance and Bajaj Allianz general insurance. आगे आने वाले सालों में इनकी लिस्टिंग होती है, आपको दिखाई दे सकती है। तो चलते हैं दोस्तों एच टू ग्रुप के स्टॉक के बारे में अब डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों एच टू सीरीज का पहला स्टॉक आ चुका है स्क्रीन के ऊपर, HDFC bank की बात हो रही है यहाँ पे दोस्तों। बैंकिंग सेक्टर मतलब प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर में सबसे बड़ा दिग्गज है, इसमें कोई भी डाउट किसी को नहीं है दोस्तों। और आप देख सकते हैं करीब आज का जो मोमेंटम है बहुत ही शानदार, चौंतीस रुपये का मोमेंटम, ढाई परसेंट की तेज़ी, चौदह सौ एक रुपये के ऊपर जाके आज के दिन की क्लोजिंग दी स्टॉक ने। और यदि आप बात करें दोस्तों आज के हाई की तो चौदह सौ छः रुपये का दोस्तों हाई था स्टॉक का, तेरह सौ इकसठ रुपये आज का दिन का लो, आज की ओपनिंग तेरह सौ अड़सठ के आसपास हुई थी। और बात करें स्टॉक के पी की तो 25 के पी पे अवेलेबल नज़र आता है दोस्तों। सात लाख बहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटल है दोस्तों, बहुत ही दिग्गज है। निफ्टी के दिग्गज स्टॉकों में ये स्टॉक्स आते हैं दोस्तों। और मैंने जो चार स्टॉक चुने हैं B2 H2, आपको पता है निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक हैं सारे के सारे। तो यदि आप बात करें स्टॉक के रिटर्न की तो आप सिक्स मंथ के रिटर्न यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह परसेंट का मूव दिया है दोस्तों। बैंकिंग स्टॉक में अगर ऐसा मूव मिल रहा है तो बड़ी बात है दोस्तों। बैंकिंग स्टॉक आपको पता है ज़्यादा मोमेंटम देते नहीं है। और साल की शुरुआत की बात करें तो स्टॉक में थोड़ी गिरावट देखने को दोस्तों ज़रूर मिली है। यदि हम बात करें दोस्तों उसके एक साल के रिटर्न की तो आप देख सकते हैं एक साल के अंदर भी गजब का मूव है दोस्तों, बासठ परसेंट के बेहतरीन रिटर्न। और अगर हम बात करें इसके फाइव ईयर रिटर्न की तो दोस्तों आप पाँच साल में देख सकते हैं एक छप्पन परसेंट के इसने रिटर्न दिए हैं। जैसा मैंने आपको बताया, बैंकिंग स्टॉक बहुत हैवी मूव नहीं दे सकते दोस्तों, इसकी वजह होती है। और यहाँ आप देख सकते हैं स्टॉक ने 1999 से रिटर्न आप देख लीजिए ज़रा, पच्चीस हज़ार दो सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न दिया दोस्तों। छोटा मोटा रिटर्न नहीं है ये, पच्चीस हज़ार दो सौ अस्सी का परसेंट का रिटर्न का मतलब पैसा दोस्तों ढाई सौ गुना, दो सौ बावन तिरपन गुना कर दिया। आप समझ रहे हैं दोस्तों कितनी बड़ी ये वेल्थ है। तो ऐसे दिग्गज स्टॉक को शामिल कीजिए पोर्टफोलियो में और दनादन माल बनाइए, बहुत ही लाजवाब कंपनी है। स्टॉक का 52 वीक लो आपको बताऊंगा तो दोस्तों 826 है। हाई की बात करें तो करीब 1641 रुपये का 52 वीक हाई भी स्टॉक जड़ चुका है। तो HDFC bank one of the best pick in private banking sector. तो चलते हैं दोस्तों दिग्गज स्टॉक HDFC limited की बात करेंगे अभी हम। तो दोस्तों आ चुके हैं अभी हम HDFC limited के स्टॉक पे। दोस्तों NBFC stock है, हाउसिंग लोन प्रोवाइड करती है, बहुत ही लाजवाब कंपनी है दोस्तों। और मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों स्टॉक का मोमेंटम आज का आप पहले देख लीजिए, 2522 पे क्लोजिंग, करीब एक सौ दो रुपये की तेज़ी, साढ़े चार सवा चार परसेंट की तेज़ी है। जिस तरीके से दोस्तों ये NBFC for housing है, इसकी दोस्तों एक और कंपनी है जो कि मार्केट में लिस्ट नहीं हुई, बहुत ही कम लोग जानते हैं, नाम जरूर कहो सुना हो आपने, HDB फाइनेंशियल, जो कि बजाज फाइनेंस वाले बिजनेस के अंदर है। मतलब जो छोटे-छोटे लोन प्रोवाइड करती है, retail loan and secured loan, उसके बिजनेस में आगे आने वाले सालों में उसकी भी लिस्टिंग देखी जा सकती है दोस्तों। तो फिलहाल बात करें स्टॉक के छः महीने के रिटर्न की, तो आप देख लीजिए स्टॉक ने छः महीने में बेहतरीन मूव दिया, करीब करीब 27% से अधिक के रिटर्न दिए हैं। साल की शुरुआत की अगर हम बात करें तो स्टॉक के अंदर भी करेक्शन देखने को मिला, जो भी तेज़ी आई थी दोस्तों दोबारा से गिरावट के मोड में चले गए हैं सारे स्टॉक, इसकी आपकी वजह आपको पता ही है दोस्तों। यदि आपको बात करें स्टॉक के एक साल के रिटर्न की, तो आप देख लीजिए एक साल के अंदर जो स्टॉक ने मूव दिया है, मतलब HDFC limited ने करीब करीब अट्ठावन परसेंट का दोस्तों स्टॉक ने जंप दिखा दिया है। तो ऐसा हैवी वेट स्टॉक अगर दोस्तों इतने ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है तो आप समझ लीजिए कितनी गजब की कंपनियों में से एक है। और मार्केट के दोस्तों ये लीडर है, इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए किसी को। पाँच साल में बेहतरीन रिटर्न है 122% के। और यदि हम बात करें स्टॉक के लॉन्ग टर्म चार्ट की, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये स्टॉक ने लॉन्ग टर्म में कितना गजब का रिटर्न दिया, ग्यारह हज़ार तीन सौ चौहत्तर परसेंट का रिटर्न ये दे चुका है। तो दोस्तों बहुत ही टॉप क्लास स्टॉक में से एक है, तो स्टॉक को अपनी नज़र में रखिए। और ये चारों के स्टॉक जो मैंने बताए B two and H two, मतलब Bajaj finance, Bajaj Finserv, H D F C bank and H D F C limited, ये सारे स्टॉक एक दो दिन के लिए नहीं है दोस्तों, ये सभी के सभी स्टॉक आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखने हैं। स्टॉक का जो पी वैल्यूएशन है अभी पच्चीस दशमलव चार चार है। और बात करें इसके मार्केट कैपिटल की, तो दोस्तों करीब करीब साढ़े चार लाख करोड़ की कंपनी है। 52 वीक लो की यदि आप बात करेंगे तो दोस्तों करीब करीब चौदह सौ छियासी, हाई की बात करें तो अट्ठाईस सौ छियानवे रुपये का स्टॉक ने हिट किया है। तो स्टॉक को नज़र में रखिए, हर गिरावट में ऐड कीजिए, बहुत ही दिग्गज स्टॉक है। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching.